यूपी की पॉलिटिक्स में असुर की एंट्री, रामगोपाल यादव ने किसे बताया असुर? akhilesh yadav ने बीजेपी पर कसा तंज, जिसका सुर खराब वो असुर।
असुर वही है जो अत्याचार करते हैं, असुर वही है जो अत्याचार कर रहे हैं। और ये स्थान हमें वो पौराणिक याद दिलाता है कि असुरों का भी असुर यहाँ नहीं हुआ।
इस देश में भी बहुत सारे असुर हो गए जो लोगों के साथ असुर माने जो लोगों के साथ अन्याय करें, लोगों का शोषण करें, सारे देश को बर्बाद करने में जो लगे हुए हैं।
उत्तर प्रदेश की पॉलिटिक्स में अब असुर की एंट्री हो गई है और असुर की एंट्री करवाने वाली है समाजवादी पार्टी। बल्कि समाजवादी पार्टी के नेता असुर का नाम लेकर बीजेपी पर निशाना साधने में जुटे हुए भी हैं। दरअसल उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी एक बार फिर अपनी ताकत को बढ़ाने की मुहिम में जुटी हुई है। इसके लिए जिला स्तर पर कार्यक्रम प्रशिक्षण शिविर का आयोजन भी किया गया है और यह आयोजन किया गया है naimisharanya में। दरअसल कार्यकर्ता प्रशिक्षण शिविर में कार्यकर्ताओं को एकजुट करने की समाजवादी पार्टी कोशिश कर रही है। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष akhilesh yadav से लेकर पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव रामगोपाल यादव और राष्ट्रीय महासचिव शिवपाल यादव लगातार बड़े संदेश भी इस शिविर से दे रहे हैं। तो वहीं समाजवादी पार्टी बीजेपी पर लगातार बड़े हमले भी कर रही है। इसके जरिए कार्यकर्ताओं को संदेश देने की भी कोशिश की गई है कि पार्टी बीजेपी के मुकाबले में पूरी तरह से खड़ी है। तो वहीं रामगोपाल यादव का एक बड़ा बयान भी सामने आया है। sitapur के naimisharanya में सपा कार्यकर्ता सम्मेलन के आयोजन में रामगोपाल यादव ने एक बड़ा बयान दिया और कहा कि असुरों का विनाश करने के लिए naimisharanya से कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। साथ ही रामगोपाल यादव ने कहा कि बीजेपी के लोग किसी असुर से कम नहीं हैं।
में लगातार हत्याएं हो रही हैं और ये हत्या तो कलेक्ट्रेट में हुई, मजिस्ट्रेट जज के सामने हुई है। ये दुखद है, कहीं कानून और व्यवस्था नाम की कोई चीज नहीं। जब सरकार के इशारे पर लोगों का ऐसा मानना है कि हत्याएं की जाने लगी तो रोकेगा कौन है? कानून व्यवस्था ध्वस्त हो चुकी पूरी। यहाँ तो जंगल राज है पूरी तरह से, किसी का जीवन सुरक्षित नहीं। जेल से आदमी कोई कचहरी आता है, वो अब, अब कोई भी ये महसूस करने लगा मारा जा सकता है, और जो सामान्य व्यक्ति भी जाता है कहीं उसे भी लगता है कि घर पहुंचेंगे कि नहीं पहुंचेंगे। इस देश में भी बहुत सारे असुर हो गए जो लोगों के साथ असुर माने जो लोगों के साथ अन्याय करें, लोगों का शोषण करें, सारे देश को बर्बाद करने में जो लगे हुए हैं। तो नैमिष के से आशीर्वाद लेके काम शुरू कर रहे हैं।
वहीं समाजवादी पार्टी के प्रमुख akhilesh yadav ने भी naimisharanya dham में दर्शन किए। इसके साथ साथ बीजेपी पर जमकर निशाना भी साधा। साथ ही akhilesh yadav ने कहा कि असुर वही जो अत्याचार करे, यानी कि इशारों इशारों में akhilesh yadav ने बीजेपी पर निशाना साधा है।
असुर वही है जो अत्याचार करते हैं, असुर वही है जो अत्याचार कर रहे हैं। और ये स्थान हमें वो पौराणिक याद दिलाता है कि असुरों का भी असुर यहाँ नहीं हुआ। और ये स्थान ऐसा सुरक्षित है, ऐसा कवच है इस स्थान पर कि असुरों को भी यहाँ आने की अनुमति नहीं है। तो ऐसी पवित्र स्थान पर हम समाजवादी पार्टी के लोग बैठे हैं, निर्णय लेंगे। और एक बार फिर याद दिलाऊंगा मैं कि असुर वही जो अत्याचार करें। इस प्रदेश में क्या हो रहा है? जेल में हत्या, फिर जेल में हत्या, कचहरी में हत्या और प्रेस के सामने हत्या। कोई प्रेस बन करके आ रहा है वो हत्या कर रहा है, कोई वकील बन करके आ रहा है वो हत्या कर रहा है। क्या यही उत्तर प्रदेश का लॉ एंड ऑर्डर है? और फिर अगर हम एन सी आर बी के आंकड़े देखें, सबसे ज्यादा करप्ट, और वो भी सरकार का विभाग कह रहा है, सरकार के विभाग ने आकलन किया कि उनका विभाग सबसे ज्यादा करप्ट कौन सा है, तो पता विभाग सरकार बता रही है कि सबसे ज्यादा करप्ट विभाग अगर कोई है तो पुलिस। आखिरकार किसने ये बना दिया पुलिस को ऐसा? इसकी जिम्मेदार अगर कोई है तो वो भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं। और आपके सामने मैं कहता हूं, क्या डिप्टी सीएम आपके जवाबों को देने से नहीं भाग रहे?
कानून व्यवस्था के बहाने समाजवादी पार्टी ने बीजेपी को न सिर्फ घेरा बल्कि कई तरह के गंभीर आरोप भी लगाए। इस खबर में बस इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।